अगर आप इस वर्ष यानी 2020 में इंटर पास किए हैं तो बिहार सरकार ने इंटर पास करने वाले छात्रों के लिए स्कॉलरशिप दे रही है। इसके लिए लिस्ट जारी कर दी है बिहार सरकार ने। उस लिस्ट में आप अपना नाम कैसे चेक कर सकते हैं कि उस लिस्ट में आपका नाम है या नहीं। अगर उस लिस्ट में आपका नाम है तो आप उस फॉर्म को फिलअप करेंगे तो आपको बिहार सरकार स्कॉलरशिप देगी, जिसके माध्यम से आप आगे की पढ़ाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम सारे बात को बताएंगे और कैसे आप अपना लिस्ट में नाम देख सकते हैं उसको भी बताएंगे। तो बने रहिए इस वीडियो में, चलते हैं आगे की तरफ। तो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त लगन कुमार, namaste KYP YouTube channel में आपका स्वागत है। और हम आ चुके हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की वेबसाइट पे। आपको गूगल क्रोम में जाना है और गूगल क्रोम में जा कर के Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर क्लिक करना है, यानी विजिट करना है। मैं यह लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहां से भी आप इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। और यहाँ पे आने के बाद आप ड्रैग करेंगे नीचे की तरफ। ड्रैग करते हुए जब नीचे की तरफ आप जाएंगे तो आपके सामने एक सर्कुलर्स मिलेगा। यहाँ पे NCP cut off and list of students year 2020, तो इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यह लिस्ट का पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड हो जाने के बाद आपको उसमें अपना नाम सर्च करना है। तो चलते हैं, डाउनलोड करके हम दिखा देते हैं कि कैसे आप अपना नाम सर्च करेंगे। जैसे आप क्लिक करके डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने इस तरीक़ा से एक पीडीएफ आएगा। यहाँ पे आपको कट ऑफ मार्क दे दिया गया है कि किस किस व्यक्ति का नाम इस लिस्ट में आया होगा। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं कैटेगरी वाइज दिया है, कैटेगरी में जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी दिया है। उसके सामने जैसे यहाँ पे दिया है साइंस वाले लोग के लिए, यहाँ आर्ट्स वाले लोग के लिए, तो यहाँ पे मेल के लिए है, जो मेल वाले वर्ग हैं उनके लिए है साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स, यहाँ पे कॉमर्स। वहीं यहाँ फीमेल के लिए है साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स। आपको यहाँ दिखा रहा है जो 2604 पेज है। इस चार पेज में आप नाम कैसे खोजेंगे, इसके लिए मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आना है आपको और वहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपको करना क्या है, उस स्टूडेंट्स का, जिस स्टूडेंट्स का खोजना चाहते हैं उसका यहाँ रोल नंबर डाल देंगे। रोल नंबर डालने के बाद आप इस सर्च बटन पे क्लिक करेंगे। सर्च बटन पे जैसे क्लिक करते हैं तो आपके सामने बहुत सारा नाम दिखाएगा। आपको बता दूं मैं, एक ही रोल नंबर से बहुत सारे व्यक्ति का नाम आएगा। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आप देख रहे हैं यहाँ पे यहाँ पे दिया हुआ है, दो सिंबल दिया हुआ है, ग्रेटर देन और एक लेस देन। इन दोनों सिंबल का यूज करके आप खोज सकते हैं। इस पे करना क्या है, आपको आपको ए वाले सिंबल पे क्लिक कर कर के सबको खोज लेना है कि आपका नाम कहाँ पे है, आपके जो स्टूडेंट का नाम खोजना चाहते हैं उसका नाम कहाँ है। तो जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे तो आपको पेज वाइज पेज खोजता जाएगा, यानी 19 नंबर पेज पे दिखा रहा है। इस तरीक़ा से आप खोजते जाएंगे। इस तरीक़ा से देख रहे हैं जी आपका जिसका जिसका नाम आ रहा है, यहाँ पे नाम आ रहा है, एक यहाँ पे नाम आ रहा है, इस एक ही रोल नंबर है। लेकिन फिर नेक्स्ट करेंगे तो आपको इतना सारा नाम मिल रहा है, फिर नेक्स्ट करेंगे तो इस तरीक़ा से बहुत सारा मिलता जाएगा। इस तरीक़ा से आप अपना खोज लेंगे। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे देख रहे हैं, तो इस तरीक़ा से थोड़ा आप समय देंगे तो आपका नाम यहाँ दिखाई देगा। दिखाई देने के बाद आपका समझिए इस लिस्ट में जब नाम आ गया है तो अब आपको फॉर्म भरना है। तो फॉर्म कैसे भरा जाएगा हम अगले वीडियो में पूरे प्रोसेस के साथ बताएंगे।